नारियल वाले नारियल ले लो नारियल और गर्मी भगाओ। वैसे गर्मी अब बहुत बढ़ गई है तो आज आपसे शेयर कर रही हूँ टेंडर कोकोनट की एक बहुत ही बढ़िया एंड ठंडी ठंडी रेसिपी। तो इसके लिए आपको ले लेना है नारियल और नारियल वाले से आप बोल के लीजिएगा कि हमें मलाई वाला नारियल चाहिए। तो यहाँ मैंने नारियल को कट कर लिया है, इसका पानी पी लीजिए, रिफ़्रेश हो जाइए और ये रेसिपी बनाइए। वैसे डरने की बात नहीं है, रेसिपी का प्रिपरेशन टाइम सिर्फ चार से पाँच मिनट है, बस वेटिंग टाइम थोड़ा सा ज़्यादा है। तो नारियल पानी मैंने निकाल लिया है और पानी को मैंने पी लिया है और इसका मलाई अब स्क्रेप कर लेती हूँ। इस तरह की आपको पतली मलाई लेनी है, इसका स्वाद बहुत ज़्यादा होता है। तो ये देखिए यहाँ आधा कप के आसपास ये मलाई निकली है। अब मैं मिक्सी जार में आधा कप मलाई ले लूँगी नारियल की, साथ ही मैं आधा कप मैंने मिल्क पाउडर ऐड किया है, एक चौथाई कप मैंने फ्रेश क्रीम लिया है यहाँ और इसके साथ एक चौथाई कप मैंने डाल दिया है कंडेंस मिल्क। ये सारी चीज़ें आराम से ग्रॉसरी शॉप में मिलती हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ कोकोनट मिल्क, एक पूरा पैकेट डाल रही हूँ इसमें, जो छोटा मैगी वाला आता है। कोकोनट मिल्क आप घर पे भी बना सकते हो, नारियल को पीस कर उसका दूध निकाल कर। अब एक चौथाई कप मैंने दूध भी डाल दिया है और सारी चीज़ों को अच्छी तरह से पीस लेंगे। अब इसे साइड में रख लेते हैं और एक बोल ले लेते हैं और एक चौथाई कप ही मैंने यहाँ व्हिपिंग क्रीम लिया है। ये डालना टोटली ऑप्शनल है, आगे आपको बताऊंगी कि व्हिपिंग क्रीम नहीं है तो आपको क्या करना है। लो स्पीड पे इसे दो से तीन मिनट के लिए मैं बीट करूँगी जब तक कि ये क्वान्टिटी में डबल ना हो जाए। तो देखिए डबल हो चुकी है। यहाँ हमें कोई पीक्स वगैरह नहीं चाहिए, बस आपको इसको बीट करना है कि ये डबल हो जाए। ये देखिए हमारी व्हिपिंग क्रीम अच्छी तरह से फीट चुकी है। अब इसमें डालेंगे जो मिक्सी में हमने सारा पीसा था वो, और बहुत अच्छी खुशबू आ रही है फ्रेंड्स। इसे मिक्स कर लेंगे। तो मेरे पास अभी ये बीटर है तो मैं बीटर से इसको मिक्स कर लेती हूँ ताकि अच्छी तरह से मिक्स हो जाए और अंदर एयर और ऑक्यूपाई हो जाए। तो चलिए मैंने इसे मिक्स कर लिया है। अगर आपको व्हिपिंग क्रीम नहीं डालनी है तो आप क्या करें, इसे मिक्स करके आप फ्रीज़र में तीन से चार घंटे के लिए रख दें और फिर इसे एक बार निकाल के मिक्सी में चला के फिर आप जो भी कंटेनर में इसे सेट करना चाहते हैं उसमें आप सेट कर ले। ऐसा करने से आइस क्रिस्टल्स जमा नहीं होगी। वैसे मैंने व्हिपिंग क्रीम डाला है तो इसमें कोई आइस क्रिस्टल्स जमा नहीं होने वाली है। मैंने यहाँ जो नारियल की मलाई है वो थोड़ी बचा के रखी थी, वही मैं इसमें डाल रही हूँ ताकि एक बाइट आता है ना, मुझे बहुत पसंद है। और naturals की जो टेंडर कोकोनट आइसक्रीम मैंने एक बार खाई थी ना, बस फिर उसकी दीवानी हो गई। सेम वही टेस्ट आपको मिलने वाला है। अब चलिए इसे कवर कर लेते हैं, सात से आठ घंटे के लिए फ्रीज़र में रख दूंगी। मैंने इसे ओवरनाइट ही रखा है। चलिए चेक कर लेते हैं। तो वाओ, बहुत ही बढ़िया एंड क्रीमी ये आइसक्रीम बनी है, देख सकते हैं आप। ये देखिए मुंह में जाते ही घुल जाने वाली है ये आइसक्रीम और माइल्ड फ्लेवर वो टेंडर कोकोनट का, ये जो फ्लेवर है ये आपको दीवाना कर देगा। अगर आपने अभी तक नहीं ट्राई किया ना, ज़रूर ट्राई करिएगा।
बहुत ही डिलीशियस एंड रिफ़्रेश कर देने वाला फ्लेवर है। आप चाहे तो इसे स्कूप करके भी सर्व कर सकते हैं। मैं इस बार इस तरह से कट करके ब्लॉक्स के फॉर्म में इसे सर्व कर रही हूँ। बहुत ही डिलीशियस क्रीमी ये Tender Coconut Icecream बिल्कुल रेप्लिकेट ऑफ naturals की तरह बनी है फ्रेंड्स। और लास्ट टाइम मैंने बनाई थी तो मैंने व्हिपिंग क्रीम नहीं डाली थी, इस बार मैंने व्हिपिंग क्रीम डाल के बनाई है तो बहुत ही बढ़िया बनी है फ्रेंड्स। तो बस खाते जाओ खाते जाओ। और चलिए आपके लिए एक बड़ा बाइट भी दे देती हूँ, तो ये लीजिए, ये आपके लिए है फ्रेंड्स। तो गर्मी भगाओ और घर पे ही Tender Coconut Icecream बनाओ। कैसी लगी ये रेसिपी और आपके शहर में कितना टेम्परेचर चल रहा है ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए like, share and subscribe my channel. Till then, take care, bye bye.